प्रिय छात्रों, निर्माण IAS संस्थान UPSC 2023 व 2024 के प्रीलिम्स परीक्षा को ध्यान में रखते हुए आप सबके लिए बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर श्रृंखला लेकर आ रही है, जो प्रतिदिन के समसामयिक प्रश्नों के साथ सामान्य अध्ययन के अलग अलग विषयों संबंधी बहुविकल्पीय प्रश्नों को कवर करेगा। ये कार्यक्रम प्रतिदिन शाम 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर प्रसारित किया जाएगा। आप अपने अनुभव और सुझाव हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से भेज सकते हैं।
नमस्कार, निर्माण IAS की इस MCQ सीरीज में आप सभी लोगों का स्वागत है। मैं विश्वजीत तिवारी इस MCQ सीरीज के माध्यम से आप लोगों को पिछले एक साल का करंट अफेयर, इंडिया और वर्ल्ड की मैपिंग और उसके साथ साथ एलिमिनेशन टेक्निक बताता हूं। बेसिकली हम सभी जानते हैं कि without having knowledge of elimination technique we are not in in condition to qualify prelims. अगर आपके पास एलिमिनेशन टेक्निक नहीं है तो आप प्रीलिम्स को क्वालिफाई करने की स्थिति में नहीं हो सकते हैं। इसीलिए हमारा प्रयास होता है कि हम आपको एलिमिनेशन टेक्निक बता करके आपके 10 से 15 क्वेश्चन जो कि आपको संभवतः नहीं आते हैं उसको भी सही कराने का प्रयास करें। तो आइए इस सेशन को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन ये सामने है कि हाल ही में अर्थगंगा, अर्थगंगा समाचार में देखा गया था, निम्नलिखित में से कौन से अर्थगंगा के घटक हैं? अब यहां पर यह प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि अर्थगंगा के घटक कौन से हैं। UPSC जब क्वेश्चन बनाएगा तो वो अगर अर्थगंगा के बारे में पूछेगा तो वो सिर्फ घटक नहीं पूछेगा। बेसिकली हमने इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आसान बनाने का प्रयास किया है, लेकिन UPSC अगर पूछेगा तो उसमें अर्थगंगा के बारे में कुछ बेसिक जानकारियां भी आपके साथ वो शेयर करेगा और उसी जानकारी में कुछ क्लू भी देगा जिससे आप ऑप्शंस को आसानी से एलिमिनेट कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं। गंगा नदी के दोनों ओर 20 किलोमीटर पर शून्य बजट प्राकृतिक खेती, यह अर्थगंगा का एक घटक बताया जा रहा है कि अर्थगंगा परियोजना में गंगा नदी के दोनों किनारे पर 20 किलोमीटर की दूरी तक। तो जैसा आप अगर हमारा पीछे का सेशन देखते हैं तो आपको पता है कि जैसे ही कोई डिजिट दिख जाए, मैक्सिमम केस में UPSC जितने डिजिट देता है वो मैक्सिमम केस में गलत देता है। तो यहां पर जब आपके सामने दिख गया कि 20 किलोमीटर पर, तो यहां पर एक डेफिनेट फैक्ट है, निश्चित तथ्य है, तो इसे गलत होने की संभावना है। ठीक है। सेकेंड ऑप्शन, कीचड़ और अपशिष्ट जल का मुद्रीकरण और पुनः उपयोग। यह एक सिंपल सा स्टेटमेंट है जो कि आप कभी भी गंगा नदी की सफाई से जुड़ी हुई कोई भी परियोजनाएं होंगी, जो भी गंगा नदी से जुड़ी परियोजना होंगी या फिर किसी भी नदी की सफाई से जुड़ी परियोजना होगी, किसी इन्वायरमेंट से जुड़ी परियोजना होगी, तो उसमें जल की सफाई और उसका रीयूज, पुनर्उपयोग जैसी संकल्पना तो अवश्य ही होगी। तो अगर ये गंगा नदी से जुड़ी हुई परियोजना है तो गंगा नदी के जल के संदर्भ में भी इसका पुनर्उपयोग तो होना ही चाहिए। तो सेकंड ऑप्शन हमें कुछ ऐसा नहीं लगता है जिसको लेकर के हम काफी सीरियस हो सकते हैं, तो सेकंड ऑप्शन सही होने की संभावना अधिक हो। ठीक है, आइए थर्ड की ओर देखते हैं। गंगा की सांस्कृतिक विरासत और पर्यटन। ये देखिए भारत सरकार का नहीं बल्कि स्टेट गवर्नमेंट्स का भी ये प्रयास रहता है कि उनके आसपास के जो भी सांस्कृतिक तत्व हैं उनको प्रमोट करके अपने यहाँ टूरिज्म को प्रमोट किया जाए, और भारत सरकार तो इसको लेकर के काफी सीरियस है ही। तो अगर गंगा नदी के बारे में कोई परियोजना बन रही है तो गंगा नदी के पर्यटन से उसका जुड़ाव होना स्वाभाविक है, लाजमी है। तो यहां पर जो थर्ड ऑप्शन है यह भी हमें कुछ वैसा भारी या फिर कोई हार्ड फैक्ट नजर नहीं आता है, यह सिंपल सा स्टेटमेंट सही होने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। चौथा स्टेटमेंट, बेहतर जल शासन के लिए स्थानीय प्रशासन को सशक्त बनाना। अब देखिए, अब तक हमारे यहां एक ट्रेंड चलता था top to bottom approach. Top to bottom approach का मतलब है कि सेंट्रल गवर्नमेंट कोई स्कीम बनाती थी और वो स्कीम स्थानीय परिस्थितियों से कितनी जुड़ी हुई होती थी यह देखे बिना सेंट्रल गवर्नमेंट के प्लान को इंप्लीमेंट करने का प्रयास किया जाता था। लेकिन रिसेंट दशकों में, पिछले कुछ एक दो दशकों से, या इवन यो कहें कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हमने टॉप टू बॉटम अप्रोच के स्थान पर बॉटम टू टॉप अप्रोच की ओर अपना कदम बढ़ाने का प्रयास किया है। ऐसे में स्थानीय क्षेत्र में जो स्थानीय लोग रहते हैं उनकी शासन में सहभागिता को बढ़ावा देने का हमने प्रयास किया है। तो ऐसे में गंगा नदी के संदर्भ में अगर कोई परियोजनाएं लाई जा रही हैं, कोई भी परियोजना आ रही है, तो उसमें स्थानीय लोगों की भागीदारी होना यह भी एक स्वाभाविक सा कदम है। लग रहा है ऐसा? बिल्कुल। तो यह स्थानीय प्रशासन को सशक्त बनाना यह भी एक सिंपल सा स्टेटमेंट नजर आ रहा है। अब कह रहा है कि कौन सा सही है। जैसे ही सही और गलत दिखे आपके दिमाग में एक ये एक मेंटली हैबिट होना चाहिए कि जैसे ही सही और गलत आपके कॉपी में दिख जाए उसको तुरंत घेर देना है। ठीक है, तो यहाँ पे सही दिखा, हमने इसको घेर दिया। कह रहा है कि नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। अब यहां पर हमें इन चार ऑप्शंस में से सबसे अधिक गलत होने की प्रोबेबिलिटी कहां दिख रही है? आप सभी समझ गए हैं कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं पहले ऑप्शन में, क्योंकि यहां पर एक डिजिट दिया गया है और डिजिट अक्सर UPSC गलत देती है। तो यहां भी जो डिजिट दिया गया है बेसिकली ये भी गलत ही है। गंगा नदी के किनारे 20 किलोमीटर की दूरी पर नहीं बल्कि गंगा नदी के किनारे के 10 किलोमीटर की दूरी पर रसायन मुक्त खेती अर्थात शून्य बजट प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए सरकारें प्रयास कर रही हैं। बेसिकली गंगा नदी के सफाई से जुड़ी हुई ये एक परियोजना थी।
और गंगा नदी की सफाई से जुड़ी हुई जितनी परियोजनाएं थी उन सबको समाहित करते हुए अर्थ गंगा में गंगा नदी के किनारे टूरिज्म को बढ़ावा देने के साथ साथ यहां पर स्वच्छता को भी बढ़ावा देना था, लेकिन वो जो दूरी थी वो 20 किलोमीटर ना होकर के 10 किलोमीटर थी। और यही एक ऐसा हार्डकोर फैक्ट है अर्थ गंगा से जुड़ा हुआ जहां पर एग्जामिनर गलत बना सकता है, बाकी फैक्टों में गलत बनाने की संभावना कम ही रहेगी। तो अगर आपको पता है कि यह दूरी 20 किलोमीटर नहीं बल्कि 10 किलोमीटर है तो आप इसको आसानी से सही कर सकते हैं। ठीक है, आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए सेकंड क्वेश्चन है, मेकोंग लंकांग सहयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब अगर आप वर्ल्ड मैपिंग से अपडेट हैं, अगर आप न्यूज़पेपर से अपडेट हैं, तो आप मेकांग नदी के बारे में जानते होंगे, जानते हैं। और अगर आप भारत के संदर्भ में इस मेकांग नदी को देखें तो गंगा मेकांग परियोजना एक करके सरकार पहले से ही गंगा गंगा मेकांग स्कीम चला रही होती है। तो अब यहां पर है मेकांग लंकांग सहयोग। अब दरअसल ये इसीलिए पूछा ही गया है कि गंगा मेकांग परियोजना या गंगा मेकांग सहयोग से आप अपडेट होंगे तो जैसे ही मेकांग आप देखेंगे आप इसको क्या करेंगे, इंडिया से लिंक कर देंगे। ठीक है, तो यहां पर थोड़ा सावधानी रखना। आइए देखते हैं क्या है। इसे पूर्वी एशिया में सतत आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए आसियान द्वारा शुरू किया गया था। अब यहां पर देखिए एक फैक्ट है पूर्वी एशिया में, यह पूर्वी एशिया गलत हो सकता है, there is possibility it can be wrong. फिर है कि आसियान द्वारा शुरू हो सकता है, ये आसियान भी गलत हो सकता है, हो सकता है। तो पहले स्टेटमेंट में दो ऐसे फैक्ट हैं जो गलत होने की प्रोबेबिलिटी रखते हैं। आइए सेकंड स्टेटमेंट पे आते हैं। भारत 2015 में, पहला तो खुद भारत, दूसरा 2015 में एक सदस्य राज्य के रूप में समूह में शामिल हो गया है। कौन सा सही है? सही हमने देखते हैं, घेर दिया। अब यहां देखिए कह रहा है कि कौन सा सही है। भारत मेकांग लंकांग परियोजना में मेंबर है, अगर ऐसा है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि है, लेकिन अगर ऐसा है तो क्या वो 2015 में शामिल हुआ? हो सकता है 2018 में हुआ हो, हो सकता है उसमें हो ही नहीं मेंबर। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन की गलत होने की प्रोबेबिलिटी अधिक है। ठीक है, तो यहां पर सिर्फ भारत गलत नहीं हो सकता है, बल्कि यहां पर जो 2015 दिया गया है यह भी गलत हो सकता है। इसीलिए अगर हम सेकंड ऑप्शन को गलत मानने की प्रोबेबिलिटी रखते हैं तो हमारे पास क्या ऑप्शन हो जा रहा है, ये गायब हो गया, ये गायब हो गया। अब आप बेसिकली 50% के आसपास आ गए। अब देखिए पहले स्टेटमेंट को पढ़िए, पूर्वी एशिया में।
मेकोंग रिवर कहां बहती है? साउथ ईस्ट एशिया के जो पांच स्थलरूढ़ देश हैं, Myanmar, Thailand, Vietnam, Cambodia, Laos, इन पांच देशों से होकर के मेकोंग रिवर बहती है। ये साउथ ईस्ट एशिया के देश हैं, जबकि ये बात कर रहा है पूर्वी एशिया के बारे में। दूसरा, यह आसियान द्वारा शुरू किया गया है, हो सकता है कि आसियान द्वारा शुरू नहीं किया गया हो। जब भी डेफिनेट फैक्ट दिखे आपको यह मान के चलना है कि UPSC डेफिनेट फैक्ट को हिस्ट्री और पॉलिटी के सब्जेक्ट को छोड़ करके बाकी कहीं भी निश्चित तथ्य दे रहा है तो वो गलत दे रहा है। ठीक है, चलिए हमने इसको गलत मानने की प्रोबेबिलिटी रखी, हम देखते हैं इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोनों गलत हमें नजर आ रहे हैं। अब आते हैं इसमें सही क्या है। यहां देखिए, मेकांग लंकांग पहल एक चीनी पहल है। बेसिकली जो लंकांग रिवर है वो चीन से बहने वाली रिवर है और मेकोंग रिवर भी चीन से बहती हुई इन पांचों देशों में बहती है। तो इन दोनों का संयुक्त पहल है। बेसिकली चीन के नेतृत्व में यह पहल शुरू की गई है। और तो जैसे ही हमने ये चीन के नेतृत्व वाली पहल की बात करी तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, और चीन के नेतृत्व वाली पहल है और वो साउथ ईस्ट एशिया से जुड़ा हुआ है, तो फिर इसका मतलब है कि भारत उसका मेंबर नहीं होगा। आइए देखते हैं कि भारत एक सदस्य राज्य के रूप में समूह का हिस्सा नहीं है। और पिछले साल यह चर्चा में बेसिकली इसलिए है क्योंकि पिछले साल 2022 में म्यांमार में इसकी बैठक हुई है। तो म्यांमार में इसकी बैठक हुई है और यह भारत को काउंटर करने से जुड़ा हुआ एक तथ्य भी है, क्योंकि इंडिया का साउथ ईस्ट एशिया में रीच बढ़ रहा है, इसको लेकर के चाइना भी चिंतित है, तो चाइना भी अपनी बढ़त बढ़ाने का प्रयास कर रहा है। तो ऐसे में जो भारत के आसपास कोई बड़ा न्यूज हो रहा है उससे आपको अपडेट रहना है, और ऐसे तथ्यों पर जहां भी कोई डेफिनेट फैक्ट मिल जाए वहां पर सतर्क होकर के ही आंसर करना है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। यहां देखिए, हाल ही में वायुमंडल में ओजोन क्षयकारी पदार्थों की सांद्रता में काफी कमी आई है, ये एक स्टेटमेंट है। इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बहुत आसान सा है, कह रहा है कि recently concentration of ozone depleting substances in the atmosphere has reduced significantly, बड़ा अंतर आया है। With reference to it consider the following statement. क्या है भाई कि ओजोन एक अत्यधिक प्रतिक्रियाशील अणु है जो मुख्य रूप से जो मुख्य रूप से कहां पाया जाता है?
जो मुख्य रूप से क्षोभ मंडल और समताप मंडल में पाए जाने वाले तीन ऑक्सीजन परमाणुओं से बनता है। अब यहां पर देखिए, पहले स्टेटमेंट में ओजोन एक अत्यधिक प्रतिक्रियाशील अणु, तो पहला तो यह हो गया कि यह अत्यधिक प्रतिक्रियाशील एक फैक्ट है, निश्चित फैक्ट है। दूसरा, मुख्य रूप से कहां मिलता है? क्षोभ मंडल और समताप मंडल में पाया जाता है, यह भी एक डेफिनेट फैक्ट है। तीसरा, कि यह तीन ऑक्सीजन परमाणुओं से बनता है। यह तीन फैक्ट है, चार फैक्ट ऐसे हैं जो कि निश्चित तथ्य हैं, यहां पर गलत होने की संभावना हो सकती है। आइए सेकंड ऑप्शन देखते हैं। ओजोन का प्रमुख भाग समताप मंडल में पाया जाता है। अब कह रहा है कि maximum number of ozone is been found in, ये समताप मंडल में पाया जाता है। सेकंड, इसी का अगला पार्ट कह रहा है कि हालांकि पृथ्वी के ओजोन का लगभग एक चौथाई, यहां देखिए जैसे ही एक चौथाई शब्द आया, ये क्या है? एक नंबर का इंडिकेशन है। जैसे ही कोई नंबर का इंडिकेशन आ गया, यहां संभावना है कि यह इंडिकेशन गलत हो सकता है। लगभग एक चौथाई भाग क्षोभ मंडल में पाया जाता है। इसका मतलब है कि 25% of ozone been found in troposphere, क्षोभ मंडल में। तो अब यहां 25% कह रहा है कि क्षोभ मंडल पाया जाता है, जो कि निश्चित तथ्य है, एक डेटा है जो कि गलत होने की संभावना रखता है। तीसरा, अंटार्कटिका के लिए 2022 का सूचक 2022 के सूचकांक में 1990 के दशक के चरम मूल्य से 75% गिरावट। यहां फिर देखिए एक फैक्ट दिया जो कि डिजिट के साथ है, 75% गिरावट। हो सकता है कि वो 80% गिरावट हो, हो सकता है 60% गिरावट हो, लेकिन वो एक नंबर दिया है, 75% गिरावट आई है। फिर कह रहा है कि कैंडेला ओजोन के लिए माप की एक इकाई है, तो हो सकता है कैंडेला ना होकर के कोई और इकाई हो। कैंडेला जैसे ही दिया, यह क्या है? एक निश्चित तथ्य है। जैसे ही कोई निश्चित तथ्य होता है उसके गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। अब अगर आप UPSC के लगातार प्रश्नों प्रश्न, पिछले साल के प्रश्नों को देख रहे हैं तो आप ट्रेंड को समझते हैं, ट्रेंड को समझते हैं तो ये तो समझ सकते हैं कि यहां पर दूसरा के गलत होने की संभावना है, तीसरा के भी गलत होने की संभावना है, और कैंडेला एक चूंकि डेफिनेट फैक्ट है, इसके भी गलत होने की संभावना है। तो पूछ क्या रहा है? गलत। जैसे ही गलत हमने देखा उसको घेर दिया, तो गलत होने की प्रोबेबिलिटी किसकी अधिक है? पहला देखिए ऑप्शन में ही नहीं है, का मतलब है कि पहला निश्चित रूप से सही है।
तो अब हमारे पास दो, तीन और चार के गलत होने की संभावना है और तीनों में नंबर का नंबरिंग वाला फैक्ट है। तो नंबरिंग वाला फैक्ट मैंने बार बार आपको बताया कि जैसे ही नंबरिंग का फैक्ट दिखे उसे गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। तो हम यहां पर अगर आपको जानकारी नहीं है तो भी अगर रिस्क लेना है तो आप किस पे रिस्क लेंगे? नीचे के तीनों गलत हैं। अब आइए इसको जान लेते हैं है क्या। ओजोन या ट्राई ऑक्सीजन आप O3 भी कहते हैं, एक अकार्बनिक अणु है जिसका रासायनिक सूत्र O3 है। कह रहा है कि अंटार्कटिका के लिए 2022 में 90 के दशक से 26% कमी देखी गई है। अंटार्कटिका पे जो ओजोन का ओजोन में होल हो गया था वह होल धीरे धीरे भर रहा है और अब उसमें 26% कमी देखी गई है, अर्थात होल में आ, होल कम हो रहा है। तो अगर 26% गिरावट की बात कह रहा है तो यहां 75% गिरावट वाला से थर्ड ऑप्शन अपने आप गलत हो गया। ठीक है, फिर देखिए, फिर कह रहा है कि ओजोन वायुमंडल में कम मात्रा में ही मौजूद है, फिर भी अच्छा इस पे आते हैं, पृथ्वी का अधिकांश ओजोन समताप मंडल में रहता है, ये हम सभी जानते हैं। वायुमंडल की परत जो सतह से 10 किलोमीटर से अधिक है, ये समताप मंडल के परत के बारे में बता रहा है कि अगर ये अर्थ है तो यहां से ये जो ऊंचाई है इधर 18 है और इधर 8 है, इसका मतलब है कि एवरेज हाइट समताप मंडल की सतह से 10 किलोमीटर है। ठीक है, ये वही तथ्य बता रहा है कि समताप मंडल की हाइट इतनी है और लगभग 90% वायुमंडलीय ओजोन समताप मंडलीय ओजोन परत में समाहित है। इसका मतलब है कि लगभग एक चौथाई भाग क्षोभ मंडल में नहीं पाया जाता है, बल्कि क्षोभ मंडल में सिर्फ 10% ओजोन ही पाया जाता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि जैसे ही ऐसा कोई डिजिट दिख जाए उसके गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। और ये तो आप सभी भी जानते हैं कि कैंडेला ज्योति तीव्रता की माप की इकाई है, जबकि ओजोन को डॉब्सन यूनिट में मापा जाता है। तो इस तरीके से ये ऑप्शन भी गलत हो गया। यहां तक क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। यहां पर देखिए, ये इकोनॉमी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। कह रहा है इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज, इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अब रिसेंट में हमने देखा है कि पूरी दुनिया ये चाहती है कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का ही एक पार्ट होता है करेंसी कन्वर्जेंस या करेंसियों में आसानी से परिवर्तन कर लेना। एक करेंसी को दूसरे करेंसी में जितनी आसानी से कन्वर्टेबल बनाई जा सकती है, सभी देश मिलकर के वैश्विक स्तर पर इसका प्रयास कर रहे हैं। उसी के संदर्भ में यह प्रश्न जुड़ा हुआ है।
कह रहा है इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज के संदर्भ में। अब यहां पर देखिएगा निश्चित फैक्ट जैसे जैसे दिखेंगे आपको काटना है। पहला, यह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में स्थित दुनिया का पहला बुलियन एक्सचेंज है। यहां पर दो फैक्ट हैं। पहला, यह एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में स्थित है और दूसरा दुनिया का पहला है। जैसे ही पहला, दूसरा, तीसरा ऐसा दिख जाए, मान लीजिएगा कि UPSC ने भी गलत बनाया है और टेस्ट पेपर में भी इसको गलत ही बनाया जाता है, ठीक है। तो यहां पर पहला कह रहा है तो गलत होने की संभावना यहां पर है। सेकंड, यह भारत में ज्वेलर्स को सोने के व्यापार और आयात तक सीधी पहुंच की सुविधा प्रदान करेगा। अब ये जो सेकंड फैक्ट है, ये हो सकता है कि आप इसके बारे में जानकारी नहीं रखते, यहां पर कोई ऐसा डेफिनेट फैक्ट नहीं दिया गया है। यह स्टेटमेंट सही और गलत दोनों हो सकता है। हो सकता है आप इसके बारे में जानकारी नहीं रखते हो तो इसको स्किप करके आगे बढ़ते हैं। थर्ड है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड, यहां पे एक नाम दिया गया है वो आईआईबीएक्स के लिए बुलियन डिपॉजिटरी के रूप में नॉमिनेट किया गया है, नामित किया गया है। अब ये एक संस्था के बारे में नाम बता रहे हैं कि यह संस्था ही इस बुलियन डिपॉजिटरी को क्या करती है, उसको मैनेज करती है। अब कह रहा है कि कौन सा सही है। अब सही कौन सा है तो हम सभी जानते हैं कि जैसे ही कोई डिफिनिट फैक्ट दिख गया तो उसके गलत होने की संभावना है। तो हम पहला को अगर गलत मानते हैं तो ये गलत हो गया और ये गलत हो गया, दो गायब हो गए। अब कह रहा है कि दो तो डेफिनेट रूप से सही है क्योंकि दो बी और डी दोनों में है तो दो डेफिनेट सही है। अब कह रहा है कि तीसरा सही है या गलत, कम से कम आप एलिमिनेट करके 50% के आसपास तो पहुंच ही गए हैं। अब यहां पर आप रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। ऐसे में जब भी आप 50% अर्थात दो ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लें तो आप निश्चित रूप से ऑप्शन को ट्रिक करके टिक करके जरूर आए, उसको छोड़ करके कभी नहीं आइएगा, ठीक है। तो यहां पर अब आपके पास जानकारी नहीं है तो भी आप बी और डी में से कोई लगाएं। आइए देखते हैं आंसर क्या है इसका। Gujarat international finance tech city, gift city, हम सभी जानते हैं यह भारत की काफी मॉडर्न और गुजरात में स्थित एक इंटरनेशनल सिटी है। इसमें अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र आईआईएफसी में भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय बुलियन एक्सचेंज है और दुनिया में इस तरह का अपना ये तीसरा है। और ये कहाँ है, तो इस तरीके से अगर हम इस तथ्य को समझ गए तो यहां पर यह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में नहीं है, बल्कि कहाँ है, यह गिफ्ट सिटी में, गिफ्ट सिटी में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर में स्थित है, न कि एनएसई में है। तो यह भी गलत हो गया। और दूसरा, दुनिया का तीसरा, पहला नहीं बल्कि दुनिया का तीसरा है, तो यह भी गलत हो गया। फिर कह रहा है कि यह योग्य ज्वेलर्स को एक्सचेंज बेसिकली ये जानकारी बता रहा है जो दुनिया के ज्वेलर्स हैं, जो गोल्ड का दुनिया में परचेजिंग करते हैं, लेन देन करते हैं, उनके बारे में जानकारी बता रहा है कि इनको एक देश से दूसरे देश में गोल्ड को परचेज करने में आसानी के लिए इस बुलियन एक्सचेंज को ओपन किया गया है, ताकि अगर कोई भारत का ज्वेलर्स है जो दुनिया के किसी दूसरे देश से ज्वेलर ज्वेलरी खरीदना चाह रहा है, गोल्ड खरीदना चाह रहा है, तो उसे कहीं और पर करेंसी कन्वर्ट कराने में टाइम लगता है। तो इससे बेटर है कि वह इस आ, सेंटर में अपने आप को रजिस्टर्ड करा ले, तो उसका करेंसी ऑलरेडी जिस देश के करेंसी में कन्वर्ट करना चाहेगा आसानी से कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है, और फिर वो करेंसी का ट्रेड भी कर सकता है। तो इसीलिए यह सेकंड स्टेटमेंट तो सही ही था। थर्ड स्टेटमेंट है कि इसमें अगला है कि Central Depository Services India Limited, basically Central Depository Services India Limited यह शेयर मार्केट में भी जो भारत का एनएसई है और बीएसई है, दोनों के लिए डिपॉजिटरी का काम करता है। तो इसीलिए इसी को भारत के बुलियन एक्सचेंज का भी डिपॉजिटरी बनाया गया है। इसीलिए जो हमारा थर्ड ऑप्शन था वो क्या है, सही है। तो दो और तीन सही है। बेसिकली तीसरा ऑप्शन अगर आप जानकारी नहीं रखते हैं तो हो सकता है कि ये गलत हो जाता आपसे, लेकिन रिस्क तो लेना ही है। एग्जाम हॉल में आपको रिस्क लेना ही है। जब दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए तो आपको आंसर करना ही है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहां पर देखिए ये वाला <laughs> ये वाला प्रश्न काफी इंटरेस्टेड है और इसके पूछे जाने की संभावना भी बहुत अधिक है। हम सभी जानते हैं कि एक समय था जब भारत के बिजनेसमैन गौतम अडानी दुनिया के शीर्ष थ्री लोगों में से, दुनिया के शीर्ष थ्री बिजनेसमैन में से एक हुआ करते थे। लेकिन एक कंपनी थी, कंपनी का नाम था क्रेडिट साइट्स, और उस क्रेडिट साइट्स कंपनी ने एक रिपोर्ट जारी की और उसके बाद गौतम अडानी के शेयर अचानक से गिरने लगे और फिर एक टाइम ऐसा आया कि वो दुनिया के टॉप ट्वेंटी बिजनेसमैन की लिस्ट से भी बाहर चले गए। तो ऐसे में इस पर प्रश्न पूछा जाना ये बहुत डिबेटिव रहा है, सरकार पर भी इस पर बहुत सारे प्रश्न उठे हैं। तो ऐसे में इस प्रश्न के पूछे जाने की संभावना बहुत ही अधिक है। आप लोग इसके लिए मेंटली तैयार जरूर रहिए, ठीक है। इस क्रेडिट साइट्स ने रिपोर्ट दी है कि अदानी समूह अति लीवरेज्ड है। निम्नलिखित में से कौन सा अति लीवरेज्ड की स्थिति की सबसे अच्छी व्याख्या करता है? अच्छा, एक और बात जो कि आप लोगों ने अगर पीवाईक्यू को देखा होगा ध्यान से, तो आपने महसूस किया होगा कि जो इकोनॉमी के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बेसिकली इकोनॉमी के क्वेश्चन में कंसेप्ट ही पूछे जाते हैं।
आपसे कोई जानकारी बाहर की जानकारी नहीं पूछी जाती है, बल्कि इकोनॉमी से जुड़े हुए जो न्यूज से जुड़ा हुआ कंसेप्ट है वही पूछा जाता है। तो यहाँ पर अति लीवरेज ये कंसेप्ट है, तो इसीलिए इसके पूछे जाने की ही संभावना अधिक है। ठीक है, तो अब पूछ रहा है कि इस अति लीवरेज शब्द की सबसे अच्छी व्याख्या कौन करता है। पहला ऑप्शन है एक कंपनी जिसने निवेशकों का बहुत अधिक ध्यान आकर्षित किया है। अब देखिए कभी-कभी क्या होता है कि आप तथ्यों को नहीं जान रहे होते हैं फिर भी सही कर सकते हैं अगर आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड क्लियर है। कैसे? कह रहा है कि निवेशकों को बहुत अधिक ध्यान आकर्षित किया है जिस कंपनी ने, वो अति लीवरेज कहा जाएगा। अरे भाई, क्रेडिट साइट्स कहता है कि अदानी समूह अति लीवरेज है, मतलब निवेशकों का अधिक ध्यान अपनी ओर अगर आकर्षित किए हुए है तो यह तो अच्छी बात है, इससे तो अदानी समूह का शेयर बढ़ जाना चाहिए था, जबकि उनका शेयर गिर गया। का मतलब है कि निवेशकों का ध्यान से यह स्टेटमेंट नहीं जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो पहला गलत है। दूसरा, एक कंपनी जिसे अपने संचालन में सरकार से उच्च समर्थन प्राप्त है। <laughs> यह तो अडानी समूह पर लगाया गया आरोप है कि अडानी समूह को सरकार से बहुत अधिक Support मिलता है, सहयोग मिलता है। इसका बेसिकली इकोनॉमी से कोई लेना देना नहीं है, यह एक सिंपल सा स्टेटमेंट है जो कि ऐसे ही दे दिया गया। UPSC में भी आपको ऐसे स्टेटमेंट मिल जाएंगे। ठीक है, थर्ड, यदि कोई कंपनी जिनके पास उसके ऑपरेटिंग कैश फ्लो और इक्विटी की तुलना में बहुत अधिक कर्ज है। <clears throat> और चौथा ऑप्शन क्या कह रहा है कि ऐसी कंपनी जिसके पास अपनी इक्विटी के लिए अनिश्चित रूप से उच्च स्टॉक मूल्य है। मतलब चौथा ऑप्शन कह रहा है कि अगर के पास जो शेयर है वह बहुत अधिक हाई पे है। और तीसरा कह रहा है सी ऑप्शन कि एक कंपनी जिसके पास जो उसका ऑपरेटिंग फ्लो है, या मतलब उसके पास जो पैसा है, जो उसकी इक्विटी है, जो संपत्ति है, से बहुत अधिक संख्या में उस पर कर्ज है। अब बहुत अधिक संख्या में किसी पर कर्ज है और यह बात जैसे ही निवेशकों को पता लगे कि हम इस कंपनी में पैसा लगा रहे हैं, इस कंपनी का शेयर खरीद रहे हैं और इस कंपनी पर बहुत अधिक कर्ज है, तो वो क्या करेंगे, उस कंपनी का शेयर बेच देंगे, कंपनी को छोड़ के भाग जाएंगे, फिर कंपनी का शेयर धड़ाम से गिर जाएगा। होगा ना। अति लीवरेज्ड है वो एक्सेस कर्ज दे दिया गया है, यही बेसिकली ऑप्शन सही है। तो यहां पर आप बिना जानकारी के भी, आप बाहर के न्यूज से भी अपने इस क्वेश्चन को सही कर सकते थे कि अति लीवरेज्ड है का क्या मतलब है कि उस पर उसकी संपत्ति से बहुत अधिक कर्ज है, और यह जानकारी जैसे ही पब्लिक के पास आई, लोगों ने कंपनी के शेयर बेचने शुरू कर दिए और फिर कंपनी का शेयर धड़ाम से गिर गया। ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन अगर आप उसके प्रभावों पर समझते तो अपने आप इसका सही आंसर आपको मिल जाता। तो सी ऑप्शन इसका आंसर है। आप लोग अति लीवरेज शब्द को समझ गए हैं बिल्कुल।
आइए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए UPSC का एक क्वेश्चन है। आप सभी जानते हैं कि हम एक पीवाईक्यू भी शामिल करते हैं ताकि आपको बता सके कि UPSC के प्रश्नों को कम जानकारी के बावजूद कैसे सही करना है, UPSC के प्रश्नों में एलिमिनेशन टेक्निक का यूज कैसे करना है। ठीक है, ये बेसिकली 2021 का एक क्वेश्चन है। 2022 के क्वेश्चनों को हमने अपने पिछले सेशन में कंप्लीट कर लिया है, तो 2021 पे हम लोग चल रहे हैं। देखिए यहाँ पे प्रश्न है कि मोरिंगा या सहजन का जो वृक्ष होता है, एक फलीदार, पहला फैक्ट फलीदार, दूसरा सदापर्णी वृक्ष है, दूसरा इमली का पेड़ दक्षिण एशिया का स्थानिक है, तीसरा भारत में अधिकांश इमली लघु वनोत्पाद के रूप में संग्रहित की जाती है। अब थर्ड वाला स्टेटमेंट तो आपको आसान सा स्टेटमेंट लग रहा होगा कि जो भारत में इमली या जो भी जंगली पौधे होते हैं या जो भी जंगली उत्पाद होते हैं उनको सरकारें परमिशन देती है कि आप उसका जो लघु वनोपज है उसको इकट्ठा किया जा सकता है। तो इमली को भी जो जनजातीय लोग हैं वो इकट्ठा करते हैं। यही थर्ड स्टेटमेंट है, ये आसान सा स्टेटमेंट है, इसके सही होने की संभावना अधिक है। चौथा, भारत इमली और मोरिंगा के बीज का निर्यात करता है। इस प्रश्न के तो, इस स्टेटमेंट के तो गलत होने की संभावना ही नहीं है, क्योंकि भारत हम सभी जानते हैं दुनिया से पेट्रोलियम खरीदता है, खरीदता है। अगर कोई स्टेटमेंट देते कि भारत पेट्रोलियम का निर्यात करता है, क्या स्टेटमेंट गलत है? नहीं गलत है भाई, क्योंकि भारत क्रूड पेट्रोलियम खरीदता है और उसको रिफाइन करके बेचता भी तो है। तो उसी प्रकार दुनिया में कोई, भारत बहुत सारे प्रोडक्ट खरीदता है, जो भी चीजें भारत में उपलब्ध हैं उसको भारत बेचता भी तो है, बिल्कुल। तो उसी प्रकार इमली और मोरिंगा के बीजों का निर्यात करता है, करता होगा, बिल्कुल करता होगा। अगर इमली भारत में होती है तो क्यों नहीं निर्यात करेगा भारत, बिल्कुल करेगा। तो इस तरीके से चौथा स्टेटमेंट बहुत आसानी से सही किया जा सकता है। ठीक है, पांचवा, मोरिंगा और इमली के बीजों का उपयोग जैव ईंधन के उत्पादन में किया जा सकता है। आप सभी जानते हैं जो बायोडीजल होता है, बायोडीजल बेसिकली पौधों के बीज से, पौधों के पत्तियों से तैयार किया जाता है। तो ऐसे में बायोडीजल का उपयोग मोरिंगा और इमली के बीजों में, बीजों का उपयोग बायोडीजल बनाने में तो किया ही जा सकता है। ठीक है, और ईंधन बनाने में तो बड़े नए नए रिसर्च हो रहे हैं, ये तो कह रहा किया जा सकता है, संभावना बता रहा है, ये नहीं कह रहा है कि कर ही रहे हैं, किया जा सकता है। हम सभी, अगर कोई कहे कि नीम के पत्ते का उपयोग ईंधन बायोडीजल बनाने में किया जा सकता है? क्यों नहीं किया जा सकता है भाई? क्या जा रहा है नहीं कह रहा है, ऐसा तो नहीं कह रहा है, भविष्य में कौन जानता है क्या हो जाए, ठीक है। तो यह एक संभावना वाला स्टेटमेंट है, तो इसके भी सही होने की संभावना है। तो यहां पर तीन, चार और पांच तो निश्चित रूप से सही होने की संभावना रखते हैं, और यहां पर पहला में सदापर्णी वृक्ष करके एक निश्चित फैक्ट दे दिया है, डेफिनेट फैक्ट दे दिया है, ठीक है, जबकि दूसरे में दक्षिण एशिया का स्थानिक बता करके एक निश्चित तथ्य दे दिया। हो सकता है दक्षिण एशिया का ना हो, अफ्रीका का हो, अरब का हो, ठीक है, या पूर्वी एशिया का हो। तो जैसे ही कोई निश्चित तथ्य दिखा वहां गलत होने की संभावना बढ़ जाती है। कह रहा है कौन सा सही है। अब सही है तो हमें यह पता है कि तीन, चार, पांच के सही होने की संभावना अधिक है। देखते हैं तीन, चार, पांच कहाँ है। इसमें तीन नहीं है, इसमें तीन चार है, पांच नहीं है, इसमें तीन पांच है, चार नहीं है, यहां पर बी में तीन चार पांच है, और एक और दो में हमें दो निश्चित तथ्य मिले हैं और निश्चित तथ्यों की गलत होने की संभावना अधिक होती है, ऐसा मैंने आपको बार बार बताया है। तो UPSC ने आसान ऑप्शन देकर के, एकदम आसान, जिसको elimination technique, basic elimination technique आती है, वह भी बिना जानकारी के इस प्रश्न को सही कर सकता था और UPSC के क्वेश्चन को सही करके अपने नंबर बढ़ा सकता था। तो यही मैं बार बार आप लोगों को सिखाता हूं कि सिर्फ नॉलेज UPSC के एग्जाम को पास करने के लिए सफिशिएंट नहीं है, बल्कि आपको एलिमिनेशन टेक्निक तो आना कंपलसरी ही है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बेसिकली इंडिया के मैपिंग से जुड़ा हुआ है। यहां पर देखिए प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, किसके बारे में? चंबल नदी के बारे में। कह रहा है पार्वती, काली सिंध, बनास ये चंबल की दाईं ओर से, दाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदियां, जबकि तिपरा, बेतवा ये बाईं ओर से मिलने वाली सहायक नदियां हैं। अब यहां पर देखिए मैपिंग के जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो थोड़े हार्ड होंगे, लेकिन अगर आप स्मार्ट स्टूडेंट हैं तो आप उसको भी सही कर लेंगे। यहां पर तो बड़े बड़े फैक्ट दे दिए गए, पार्वती भी, काली सिंध भी, बनास भी। ये पहले तो कि क्या है तीनों चंबल की सहायक नदियां हैं। दूसरा, अगर चंबल की सहायक नदियां हैं तो क्या ये तीनों नदियां दाईं ओर से मिलती हैं? गलत होने की प्रोबेबिलिटी पहचानिए। सेकंड में देखिए, तिपरा, बेतवा, क्या ये दोनों चंबल की सहायक नदियां हैं? अगर हैं तो क्या ये बाईं ओर से मिलती हैं? मतलब यह स्टेटमेंट आपको महसूस हो रहा होगा कि कहीं से कट पेस्ट नहीं किया गया है, बल्कि यह स्टेटमेंट खुद से बनाया गया है। और जब भी स्टेटमेंट बनाया जाता है तो उसके गलत होने की संभावना अधिक होती है। दूसरा, यह नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और उत्तर प्रदेश से बहती हुई यमुना नदी में मिलती है।
अब यहां पर देखिए चार चार राज्यों का नाम दे दिया। आप चंबल नदी के मार्ग को जानते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं तो यहां पर चार चार नदी का नाम दिया है, सॉरी चार चार राज्यों का नाम दिया है, और फिर कह रहा है यमुना नदी में गिर जाती है। तीसरा, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर एवं कोटा बैराज चंबल पर राजस्थान स्थित जल विद्युत परियोजनाएं हैं। तो यहां भी देखिए फैक्ट, बार बार फैक्ट दिख रहे हैं आपको। गांधी सागर, राणा प्रताप सागर और कोटा बैराज तीनों में हो सकता है तीनों राजस्थान में नहीं हो, है ना ऐसा, या फिर हो सकता है तीनों में से कोई चंबल पे ही नहीं हो। फिर देखिए चुलिया जलप्रपात चंबल नदी पर राजस्थान में अवस्थित है। देखिए यहां पर इस क्वेश्चन में हमने बेसिकली आपको एलिमिनेशन टेक्निक सिखाने का प्रयास किया है, लेकिन एक सावधानी बता रहा हूं, UPSC जो मैपिंग का क्वेश्चन पूछती है, उस मैपिंग के क्वेश्चन में UPSC एलिमिनेशन से अधिक आपके नॉलेज का टेस्ट कर रही होती है। तो इंडिया के मैपिंग को और वर्ल्ड की मैपिंग को आप लोग बहुत माइन्यूट लेवल पे बढ़िया से तैयार जरूर, ठीक है। आइए इसको थोड़ा समझ लेते हैं। और पूछ रहा है कौन सा गलत है, तो गलत को हमने घेर दिया। अब यहां देख लेते हैं, ये देखिएगा एक मैप है जिसमें नदी तंत्र है। ये चंबल नदी है, चंबल की कुछ सहायक नदियों को देखिए यहां पर, काली सिंध, पार्वती, ये दोनों चंबल की सहायक नदियां हैं जो चंबल यहां से बह रही है उसके दाईं ओर से मिलती हैं। अब यहां ऑप्शन में देखिए, काली सिंध दाईं ओर से मिलने वाली नदी है और पार्वती दाईं ओर से मिलने वाली नदी है, यह स्टेटमेंट सही है। फिर कह रहा है बनास, यहां देखिए बनास नदी, बनास नदी बाईं ओर से मिल रही है और यह ऑप्शन क्या किया गया है, यहां पर बनास नदी को भी शामिल करके दाईं ओर बना दिया गया है, तो इसलिए यह ऑप्शन क्या हो गया, गलत हो गया। तो आपके लिए एक होमवर्क है कि आज आप लोग चंबल की सभी सहायक नदियों को जरूर तैयार कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, कुछ और चीजों को दिखा देता हूं। यहां देखिए ये एमपी राजस्थान का बॉर्डर है, ठीक है। यहां देखिए ये चंबल नदी है, चंबल नदी पर यहां गांधी सागर डैम है। ये राजस्थान, इसके इधर राजस्थान है और इसके इधर एमपी है। तो गांधी सागर कहाँ है? गांधी सागर एमपी में है। यहां देखिए राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर किसमें है? राजस्थान में। फिर देखिए यहां पर जवाहर सागर, जवाहर सागर कहाँ है? राजस्थान में। फिर देखिए कोटा बैराज, कोटा बैराज कहाँ है? राजस्थान में। इसका मतलब है कि चंबल नदी पर ये चार जलप्रपात है, चार बांध हैं, गांधी सागर, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर और कोटा बैराज। ये चारों के चार चंबल नदी पर है, लेकिन इनमें से गांधी सागर मध्य प्रदेश में है, जबकि शेष तीनों राजस्थान में स्थित।
तो इतने माइन्यूट स्तर पर आपको जानकारी चीजों की होनी चाहिए। फिर अगला देखिए, चुलिया जलप्रपात। चुलिया जलप्रपात बेसिकली इसी नदी पर है और यह राजस्थान में अवस्थित है, ठीक है। तो जैसे ही प्रश्न में यहां पूछा गया कि चुलिया जलप्रपात चंबल नदी पर राजस्थान में अवस्थित है, यह स्टेटमेंट सही है। और पूछ रहा है उपयुक्त कथनों में से कौन सा गलत है, तो चौथा तो डेफिनेटली सही है, तो इसका मतलब कि चौथा गलत में नहीं होगा, तो यह ऑप्शन कट गया, यह ऑप्शन कट गया। और हमने यह भी देखा कि पहले में बनास गलत है, तो पहला होना चाहिए, तो इसका मतलब पहला, दूसरा और तीसरा आंसर है। ये ठीक हो गया। आप लोगों के लिए टास्क है कि चंबल नदी की मैपिंग को खूब बढ़िया से आज आप लोगों को कर लेना है। आइए अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। अगला क्वेश्चन बेसिकली ये वर्ल्ड मैपिंग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है और मैं आप लोगों को बता देता हूं, आप लोग कमेंट में इसका आंसर जरूर बताएंगे। पहला है, लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती हुई अटलांटिक महासागर में गिरती है, पहला फैक्ट। दूसरा, कांगो नदी, कांगो नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती हुई हिंद महासागर में गिरती है, दूसरा स्टेटमेंट। तीसरा, नाइजर नदी नील नदी के बाद, नील नदी के बाद अफ्रीका की दूसरी सबसे बड़ी नदी है जो अटलांटिक महासागर में गिनी की खाड़ी में गिरती है। तो यहां तीन स्टेटमेंट हैं, कह रहा है कौन सा गलत है। ये ऑप्शंस आपके सामने हैं। ये तीनों स्टेटमेंट को आप लोगों को कमेंट बॉक्स में सही आंसर करना है, ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को छोड़ करके जा रहा हूं, सामने से हट जाता हूं, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बताइएगा। निश्चित रूप से आपका कमेंट आना चाहिए, इससे हमारा भी मनोबल बढ़ता है कि बच्चे हमारे पढ़ाई को ध्यान से सुन रहे हैं और साथ ही आपकी तैयारी भी मजबूत होती है। मुझे बार बार प्रीलिम्स एग्जाम पास करने का अनुभव है, तो मुझे पता है कि आप लोगों की तैयारी की दिशा क्या होनी चाहिए, इसीलिए आप हम पर भरोसा कर सकते हैं और हमारे बताए प्रयासों को जरूर पूरा करें, ठीक है। तो हमारे से जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।